अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel Fatima's Special Dish. आज जो रेसिपी हम ट्राई करेंगे वो बहुत ही डिलीशियस और मज़ेदार है और इसे आप घर में भी बहुत इजीली बना सकते हो। इसका नाम है cheesy potato egg. चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए पाँच से छः आलू और चिकन, जिसे हम पानी में बॉईल कर लेंगे। हाफ़ टी स्पून हमें चाहिए गरम मसाला, वन टीस्पून हमें चाहिए नमक और हाफ़ टी स्पून हमें चाहिए कुटी हुई लाल मिर्च। हाफ़ टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा और हमें चाहिए वन कप चीज़ और यहाँ हम ऐड करेंगे हाफ़ कप धनिया, जिसे हम काट लेंगे। जिस चिकन को हमने बॉईल किया था वो भी हम इसमें ऐड करेंगे, ये है वन कप। और जो बॉइल्ड पोटैटो हैं, जिन आलूओं को हमने पहले बॉईल किया था, अब हम इसे अच्छे से फोक से मैश करने के बाद सारी चीज़ों को इसमें ऐड कर लेंगे और इसे इतने अच्छे से मिक्स करेंगे कि बहुत अच्छा सा एक मिक्सचर जो है वो तैयार हो जाए, ताकि हम इसकी फिलिंग कर सकें। डिश आउट करने के बाद मैं इसकी ऊपर की जो साइड है वो सारी इक्वल कर लूँगी। देखें ये बहुत ही स्मूथ हो चुका है। अब मुझे चाहिए एक गिलास जिससे मैं इसका जो सर्कल है वो कट कर सकूं। आप भी ऐसे ही कर सकते हैं। अब मैं गिलास को निकाल लूँगी। देखिए बिल्कुल जो राउंड शेप है वो कट हो चुकी है। ये शेप बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक अंडे की जर्दी। आप भी जो अंडे यूज़ करेंगे आप उसको कुछ देर के लिए पहले फ्रिज में ज़रूर रखिएगा। अब उसी मिक्सर से मैं इसे ऊपर से कवर कर दूँगी और इसकी सारी साइड जो हैं मैं उसे बंद कर दूँगी। बहुत अच्छे से आपने इसको बनाना है ताकि ये बाद में ख़राब ना हो। मैंने इसको सारी साइड्स को बंद करके ये रेडी कर ली हैं। अब जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें हमें इसे फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए हमें यहाँ सबसे पहले चाहिए वन कप मैदा। तीन से चार अंडों को मैंने अच्छे से फेंट लिया है और वन कप हमें चाहिए ब्रेड क्रम्स। बहुत ही अच्छे से इन चीज़ों से ये फ्राई होता है, इसका एक कलर और जायका बहुत ही अच्छा आएगा। सबसे पहले हम इसे एक को लेंगे, बड़े सॉफ्ट हैंड से आपने इसे पकड़ना है और इसमें इसकी सारी साइड्स पे हम सबसे पहले मैदा मैदा लगाने के बाद हम इसे डिप कर देंगे एग्स में और जो लास्ट चीज़ है वो है ब्रेड क्रम्स। अब हम इसमें वो भी लगा लेंगे। ये फिल हो चुका है ब्रेड क्रम्स से भी। अब ये फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी है।
चलें इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल कर लिया था, लेकिन आपने इसको फ्राई करना है, जो उसकी जो फ्लेम है वो बहुत लो होनी चाहिए ताकि आराम से पक सके, इसकी चीज़ मेल्ट हो सके, इसका एक अच्छा सा कलर और जायका भी आ जाए। आप कोशिश कीजिएगा कि कम से कम चम्मच यूज़ करें और ये फ्राई हो जाएंगे। टडा! बहुत ही मज़े की और इजी रेसिपी वो रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि ये कैसी बनी थी। और अब आपने मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब, लाइक और शेयर।